जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा Bihar board inter नामांकन का सेकेंड लिस्ट जारी कर दिया गया है। आज है यहाँ पे दो सितंबर, तो आप लोग अभी O F S S second merit list देख लीजिए। इसमें आपका नाम आया है तो आप लोग अपना एडमिशन ले लीजिएगा। ये वैसे छात्र जिनका O F S S first merit list में नाम आया है वो एडमिशन किसी तरह से नहीं ले पाए हैं, तो 2nd Merit list भी जारी कर दिया गया है, तो इसमें भी आप लोग अपना नामांकन करा सकते हैं। तो आइए हम लोग जानते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन क्या-क्या आया है। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा सत्र 2022 से 24 के लिए राज्य के इंटरमीडिएट स्तर की शिक्षा प्रदान करने वाले शिक्षण संस्थानों में ग्यारहवीं कक्षा में नामांकन हेतु द्वितीय चयन सूची सेकेंड सिलेक्शन लिस्ट दिनांक दो नौ दो हज़ार बाईस को जारी किया जाएगा, यानी कि आज के दिन जारी किया जाएगा। द्वितीय चयन सूची के आधार पर शिक्षण संस्थानों में नामांकन दिनांक यहाँ पे देखिए दो तारीख नौवां महीना 2022 से सात तारीख नौवां महीना 2022 तक किया जाएगा। ठीक है, यानी कि सात तारीख तक आपका नामांकन करवा लेना है। आगे है, शिक्षा संस्थान अपने संस्थान में प्रतिदिन नामांकित विद्यार्थियों की विवरणी को अगले दिन अनिवार्य रूप से O F S S portal W W W dot O F S S Bihar dot in पर ऑनलाइन एंट्री करेंगे। आगे है, विद्यार्थियों द्वारा नामांकन के बाद स्लाइड अप की प्रक्रिया के लिए ऑनलाइन आवेदन दिनांक दो नौ दो हज़ार बाईस से सात नौ दो हज़ार बाईस तक किया जाएगा। यानी कि जो स्टूडेंट को 2nd Merit list में भी कोई कॉलेज नहीं पसंद आया या जहाँ पे उनका कॉलेज दिया गया है वो उस कॉलेज में नामांकन नहीं लेना चाहते हैं, तो स्लाइड अप का भी आपको मौका दिया जाएगा। उसके लिए आवेदन दो नौ दो हज़ार बाईस से और सात नौ दो हज़ार बाईस तक किया जाएगा। ठीक है, जैसे कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट में जिनका नाम आया है वो नहीं कर पाए हैं तो स्लाइड अप भी आप लोग कर सकते हैं। आगे है यहाँ पे, जिस विद्यार्थी का चयन द्वितीय चयन सूची में नहीं होता है उसके लिए नया विकल्प भरने अथवा पूर्व के विकल्प में परिवर्तन करने की अवधि दो नौ दो हज़ार बाईस से सात नौ दो हज़ार बाईस तक निर्धारित है। उक्त प्रक्रिया में किसी प्रकार की कठिनाई होने पर हेल्पलाइन नंबर संपर्क किया जा सकता है। छोड़िए, हेल्पलाइन नंबर तो काम का है नहीं, क्योंकि कॉल लगने वाला है नहीं आपको। महत्वपूर्ण तिथियां द्वितीय चयन सूची जारी करने के बाद, ये देखिए जारी करने के बाद महत्वपूर्ण तिथि दिया गया है, नामांकन की तिथि दिया गया है दो नौ दो हज़ार बाईस से सात नौ दो हज़ार बाईस तक। आगे है सेकेंड में शिक्षण संस्थान द्वारा O F S S portal W W W dot O F S S Bihar dot in में लॉगिन कर सीट ऑनलाइन अपडेट करने की अंतिम तिथि है। ध्यान देंगे आठ नौ दो हज़ार बाईस। आप लोग कोशिश करिएगा कि इतना तारीख तक आप लोग लॉगिन कर लीजिएगा, ठीक है, वरना बाद में बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा। विद्यार्थियों द्वारा नामांकन के बाद स्लाइड अप की प्रक्रिया के लिए ऑनलाइन आवेदन की तिथि, यहाँ पे दिनांक आप लोग देख सकते हैं स्लाइड अप करने का दो नौ दो हज़ार बाईस से सात नौ दो हज़ार बाईस तक। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि सात तारीख तक आप लोग अपना नामांकन कर लें और जिनका कॉलेज में नामांकन अपने मनपसंद के अनुसार नहीं हुआ है तो आप लोग स्लाइड अप भी इतना तारीख के बीच में कर सकते हैं और सभी विद्यार्थी इतना तारीख के बीच में एडमिशन भी ले सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं किसी अगले नोटिफिकेशन में, तब तक bye bye, take care, thank for watching this video.